तुफान निर्गस का सबसे ज़्यादा असर महारास्ट के अली बाग और रतनागिरी में देखा गया यहां हवा की रफ्तार काफी ज़्यादा रही राइगर और रतनागिरी में टीन शेड उड़ते देखे गए यहीं एक जाच उची लहरों में उलजकर समुदर के किनारे प प्रेशन बंद रखा गया आपको बता दे कि महारास्ट के राइगर्ड में निर्गस तुफान ने घरों से लेकर गोदाम तक में तवाही मचाई कई घरों की छते तिनकों की तरह उड़ गई वहीं तेज हवाव ने रेडी वालों की ठेले भी परट दिये अली बाग में त तुफान टरकाते समें 125 किलोमिटर की रफतार से हवाई चलनी शुरू हो गई तुफान की असर से तेज बारिश भी हुई आधी और बारिश से इमारतों को नुकसान हुआ अलिबाग के टोल नाके पर हवाई इतनी तेज रफतार से चली कि टोल नाके की छत ही उड़ गई के नीचे दब गई वही पाल घर में तेज हवाओं और बारिश से खासा नुकसान हुआ है कई घरों की छते उड़ने की तस्वीरे सामने आई वहीं तेज हवा के चलते कई जगए पेड़ भी गिर गए हैं तटी शहरी रतनागिरी में भी तुफान ने खासा कहर ढ़ाया यहां कई मकानों की टीन की छत उड़ गई तो कई पेड़ भी गिर गए यहां एक जहाच उची लहरो और टेज हवा में फसकर समुदर के किनारे पर फस गया गुजरात के दुआरका में समुदर में उचा जवार उठा पहले यह तुफान गुजरात के टट से भी टकरवान अवाला था लेकिन मोसम विभाग ने बाद में यह अनुमान वापस ले लिया ऐसे ही लेटेस्ट पर पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद और सभ्सक्राइब करें इसक्राइब करेंन से बाद लेकित रρείक बाद में बाद मक लाद आता है झाल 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 झाल, झाल, झाल